आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ बिना गैस जलाए झटपट सिर्फ पाँच मिनट में बनने वाली एकदम स्वादिष्ट सॉफ्ट मिठाई की रेसिपी जो मुंह में जाते ही घुल जाएगी। इसे आप कभी भी बना सकते हैं जब आपके घर में कोई गेस्ट आए या कोई फेस्टिवल हो, कभी भी बनाएं कभी भी खाएं। इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने डेढ़ कप डेसिकेटेड कोकोनट लिया है, जिसे हम नारियल का बुरादा भी कहते हैं। आप चाहें इसकी जगह नारियल को कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। थ्री फोर्थ कप यहाँ पे मैंने शक्कर ली है। दोनों चीज़ों को एक मिक्सी के जार में मैं डालती हूँ और पहले एक बार स्पून से इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेती हूँ। जैसे ये मिक्स हो जाए इसके बाद इसे मैं कवर करते हुए पीस लेती हूँ, ग्राइंड कर लेती हूँ और एकदम फाइन पाउडर बना के तैयार कर लेती हूँ। एक बड़ा मिक्सिंग बाउल लेती हूँ और इसमें इस फाइन पाउडर को मैं निकाल लेती हूँ। ये आप देख सकते हैं एकदम अच्छी तरीके से हमारा पिस के शक्कर और नारियल बुरादा मिक्स हो चुके हैं। यहाँ मैंने मिल्क पाउडर लिया है, ये भी मैंने three fourth cup milk powder लिया है। हमने शक्कर इसलिए पहले ही कम ली थी क्योंकि हम मिल्क पाउडर डालने वाले थे, मिल्क पाउडर में ऑलरेडी थोड़ी शक्कर होती है। इसमें हम मिठाई बना रहे हैं तो स्वाद के लिए हमने इलायची पाउडर भी डाल दी है। इन सबको भी खूब अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। खूब अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेते हैं एक स्पून की मदद से। तो ये देखिए हमारी ये सब चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब इसमें हम दूध लेते हैं और दूध डालते हुए इसका एक अच्छा सा थिक टेक्सचर का अपना डो बना लेते हैं। थोड़ा थोड़ा करके हम दूध डालेंगे क्योंकि ज़्यादा भी एकदम सॉफ्ट नहीं हो जाना चाहिए, बिल्कुल पतला हमें नहीं करना है। हमें इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी रखनी है कि एक डो बनकर तैयार हो जाए। तो हम थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए डो बना लेते हैं। रेसिपी अभी आप एंड तक देखना। Simple तरीके से इतनी स्वादिष्ट मिठाई आप झटपट अपने घर पे अभी बनाना शुरू करेंगे। दिवाली हो, होली हो या कोई और फेस्टिवल हो या अचानक आपके घर में कोई गेस्ट आ जाए, कभी भी बनाएं और सबको खिलाएं, तारीफ़ें सबकी लूटते जाएं। ये देखिए हमारा ये डो बन के तैयार हो चुका है। इतना हमारा बस बहुत कम दूध, वन फोर्थ कप दूध ही हमारा बस यूज़ हुआ है। अब हमने एक कोई भी पॉलीथिन ले लेते हैं, आप कोई भी एक बटर पेपर ले लीजिए और हाथों में ही पूरे मिक्सचर को अच्छे से रोल करते हुए एकदम स्मूथ टेक्सचर का बनाते हुए हाथों में ही पहले थोड़ा सा रोल करते हैं और एक पॉलीथिन पे फिर हम रोल कर लेते हैं जिससे हम अच्छे से कवर कर सके इसे, क्योंकि हमें इसे कवर करना होता है। अब इसे गार्निश करते हैं हम ड्राई फ्रूट से अच्छी तरीके से। ड्राई फ्रूट से क्या होता है, एक तो लुक भी बहुत अच्छा आता है और खाने में भी ड्राई फ्रूट्स बहुत अच्छे लगते हैं Sweetdish में। आप चाहें इन्हें स्किप भी कर सकते हैं। और अगर बच्चे वगैरह के लिए अगर आप मिठाई बना रहे हैं, उन्हें जैसे टूटी फ्रूटी वगैरह खाना पसंद है तो आप इसमें टूटी फ्रूटी भी लगा सकते हैं। अब इसे अच्छे से टाइटली कवर करते हुए चारों तरफ से कवर करेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी हवा ना जाए। अच्छे से पैक कर लेते हैं इसको।
फोल्ड करते हुए और अब इसमें इसे एक प्लेट में रखते हुए हम ले जाके फ्रिज में रख देंगे। बस 10 मिनट के लिए हमें इसे फ्रिज में सेट होने के लिए रखना होता है। बहुत झटपट ये सेट हो जाती है। 10 मिनट बाद एकदम परफेक्टली हमारी ये सेट हो चुकी है। अब पॉलीथीन हटाकर देखिए, अब हमारी ये मिठाई बिल्कुल बनके तैयार है। इसको हम पीसेस में कट करते हैं। तो जैसे भी जितने बड़े पीसेस आप कट करना चाहें उतने बड़े पीसेस आप कट कर सकते हैं। झटझट आपके ये पीसेस कट हो जाएंगे, एकदम सॉफ्ट मिठाई बनके तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, मुझे कमेंट्स में बताना आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी और नेक्स्ट रेसिपी आप कौन सी देखना पसंद करेंगे। मैं आपके लिए वही रेसिपी लेकर आऊँगी और आने वाले दिनों में मैं बहुत अच्छी अच्छी स्पेशल स्पेशल रेसिपीज़ आप सबके लिए लेकर आने वाली हूँ। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। मेरी ये मिठाई बिल्कुल बनकर तैयार है। इसको मैं सर्व करती हूँ और ख़ुद भी इंजॉय करती हूँ। आप भी अपने घर पे बनाएं और सबको खिलाएं और इन्जॉय करें। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मैं आप सभी से अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। Bye bye.